Hi everybody, very warm welcome to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra and I hope you guys are doing fine. तो आज हम करने वाले हैं हमारा chapter A triumph of surgery, जो कि हमें बताता है कि लाड़ प्यार भी एक लिमिट में होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी हम बहुत ज़्यादा प्यार से चीज़ें बिगाड़ देते हैं। जैसे कि हमारे मेन कैरेक्टर मिसेस पम्फ्रे ने अपने डॉग को बिगाड़ दिया है जिसका नाम है ट्रिकी। इस तरीके से उसकी हालत ख़राब कर दी है कि एक डॉक्टर को उसको देखकर ही तरस आ गया है। तो आज के इस चैप्टर के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से डॉक्टर ने फाइनली ट्रिकी को निकाला इस लाड प्यार की, ओवर लाड प्यार की सिचुएशन से। तो सबसे पहले तो आप नीचे ऑथर ओपी कर देंगे कमेंट सेक्शन में और हम करेंगे शुरुआत हमारे चैप्टर की। देखिए चैप्टर जो है, चैप्टर में मिसेस पम्फ्रे और ट्रिकी का एकदम कमाल का जो कह सकते हैं रिलेशन सामने आया है। देख रहे हैं हम कैसे मिसेस पम्फ्रे जो है वो ट्रिकी से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। हमारे चैप्टर के ऑथर और नरेटर डॉक्टर हेरियट या हैरियट जो है वो मिसेस पम्फ्रे को और उनके डॉग ट्रिकी को मिलते हैं जब मिसेस पम्फ्रे ट्रिकी को वॉकिंग के लिए ले जा रही होती है और गली में घुमा रही होती है। अब जैसे ही वो उनसे मिलते हैं तो वो देखते हैं कि अरे यार ट्रिकी की तो हालत बहुत ज़्यादा खराब है, वो तो बहुत ही ज़्यादा मोटा हो चुका है, एकदम सॉसेज की तरह ब्लोट हो चुका है, फूल चुका है, वो एकदम ऐसे ऐसे करके हवा निकल जाएगी उसमें से अगर पिन मारो तो। अब जैसे उन्होंने ये देखा, उन्होंने देखा कि उसकी तो आंखें भी बहुत बुरी तरीके से लाल हो चुकी है एंड इनफैक्ट उसकी जीभ भी ये चीज़ बता रही है दैट ही नीड्स हेल्प, क्योंकि वो बिल्कुल भी अच्छी कंडीशन में नहीं था, उसकी तबीयत खराब हो गई थी। देखो कभी-कभी जब हमारे घर में एक डॉग होता है ना तो हम उसे इतना प्यार करते हैं कि ऑलमोस्ट एक ह्यूमन बेबी की तरह प्यार करते हैं और हम भूल जाते हैं कि वो एक डॉग है, उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स है, उसकी कुछ, अ, you know, कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट्स है जिससे वो फंक्शन करता है। और वही चीज़ यहाँ पर मिसेस पम्फ्रे ने भी किया। मिसेस पम्फ्रे यहाँ पर एक्सप्लेन करने लगती है कि कितना लाड प्यार से उन्होंने ट्रिकी को रखा है। वो बताती है कि वो ट्रिकी को एक्स्ट्रा फूड दे रही है, मतलब उसकी मील्स के बीच में भी काफ़ी सारा खाना ट्रिकी को मिल रहा है, क्योंकि ऐसा लग रहा है ओहो प्यारा ट्रिकी बेचारा, एनर्जी की इसमें इतनी कमी थी कि इसको थोड़ा और खाना दे दिया ताकि इसमें और एनर्जी आ जाए। अब फाइनली डॉक्टर अंकल को पता चल जाता है कि ट्रिकी का जो एक्चुअल प्रॉब्लम है वो ये नहीं है कि उसके अंदर खाना कम खाने की वजह से एनर्जी है, उसका प्रॉब्लम तो ये है कि ट्रिकी कोई भी एक्सरसाइज नहीं कर रहा है, इतना ज़्यादा खाना खाने के बावजूद भी कोई भी एक्सरसाइज नहीं कर रहा है। इसीलिए वो चेतावनी देते हैं मिसेस पम्फ्रे को, मिसेस पम्फ्रे अगर आप इसी तरीके से ट्रिकी को खाना खिलाते रहे तो ट्रिकी बीमार पड़ जाएगा। आपको समझना चाहिए कि ट्रिकी को एक्सरसाइज की जरूरत है, इसे बहुत ज्यादा एक्सरसाइज की जरूरत है, अदरवाइज ये क्या हो जाएगा, बीमार पड़ जाएगा। अब जैसे ही उन्होंने ये चीज बोली, एक बार कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम किसी को ऐसे वार्न करते हैं, किसी को किसी चीज के लिए चेतावनी देते हैं एंड फाइनली वो हो ही जाता है। कुछ ऐसा ही हुआ, डॉक्टर अंकल ने जो यहाँ पे वार्निंग दी थी वो वार्निंग जो है वो सच में बदल गई, मानो जैसे कि एक भविष्यवाणी सच हो गई हो। उन्हें तुरंत ही कॉल आता है मिसेस पंफरे से, और मिसेस पंफरे बोलती है, कुछ ही दिनों में कॉल आता है और कहती है डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, आपने उस दिन बोला था ना ट्रिकी की तबीयत खराब हो जाएगी, आपको पता है ट्रिकी की तबीयत खराब हो गई है, ट्रिकी बहुत ही बीमार हो गया है, ट्रिकी कुछ भी नहीं खा रहा, ट्रिकी अपनी फेवरेट डिशेस भी नहीं खा रहा, अब मैं क्या करूं। इनफैक्ट वो बार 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 वॉमिट करे जा रहा है, पूरे टाइम पूरे टाइम बस लेटा रहता है और हाफता रहता है। डॉक्टर साहब कुछ तो करो, कुछ तो मदद करो, ना वॉक्स पे जा रहा है, ना खेल रहा है, ना कूद रहा है, क्या हो गया है मेरे बेचारे ट्रिकी को। तो मिसेस पंफरे सारी की सारी बात उन्हें बताती है और यहाँ पर डॉक्टर अंकल समझ जाते हैं कि ट्रिकी को रिकवर करवाने का एक ही तरीका है और वो है मिसेस पंफरे से उसे दूर ले जाना। मिसेस पंफरे उसे कुछ ओवर ही प्यार कर रही है, कुछ ज्यादा ही प्यार कर रही है, इतने प्यार की ट्रिकी को जरूरत भी नहीं है। ठीक है, इतने प्यार, इतने लाड़ प्यार की ट्रिकी को जरूरत भी नहीं है जितना वो कर रही है, क्योंकि वो लाड़ प्यार में समझ नहीं रही है कि जो खाना वो उसे खिला रही है, जो उसे एकदम नवाबों की तरह रख रही है, एक्सरसाइज नहीं करा रही है, वॉक नहीं करा रही है, उसको भगा नहीं रही है, उससे वो उसका भला नहीं कर रही है, इनफैक्ट बुरा कर रही है। तो सबसे बढ़िया चीज हो सकती है मिसेस पंफरे और ट्रिकी को अलग करना। तो वो वहां पर एक you know एक छोटा सा गेम खेलते हैं, कहते हैं, बोला देखो अभी यहाँ पे क्योंकि ट्रिकी की तबीयत खराब है तो अब ट्रिकी को हमें हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा, हमें हॉस्पिटलाइज उसे करना पड़ेगा और ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने इसे हॉस्पिटलाइज नहीं किया और अपनी अपनी निगरानी में नहीं रखा तो इसकी तबीयत और भी ज्यादा खराब हो जाएगी। अब ऐसे में कहीं ना कहीं बेचारी मिसेस पंफरे इतना प्यार करती है ट्रिकी से, जिगर का टुकड़ा है ट्रिकी, कैसे छोड़ दे, बट उसके बावजूद भी वो उसे जाने देती है। ट्रिकी चला जाता है हॉस्पिटल। जब वो हॉस्पिटल जाता है तो वहां पर मौजूद बाकी सारे डॉग्स जो है वो उसे फुल इग्नोर करते हैं और ट्रिकी को भी उनसे बात करने में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं होता, वो भी आराम से कारपेट पे पड़ा होता है। अब इतने में डॉक्टर अंकल जो है, डॉक्टर अंकल यहाँ पे आराम से ट्रिकी के लिए अच्छा खासा बेड बनाते हैं और वहीं पे बेड बनाते हैं जहां बाकी कुत्ते सोते हैं।
अब ट्रिकी था नवाब, उसे नवाबी की आदत है, ट्रिकी को कभी आदत ही नहीं है इस तरीके से लेटने की, ज़मीन पे सोने की, है ना। ट्रिकी तो एकदम खतरनाक बेड पे सोया करता था, बट फिर भी वो ट्रिकी के लिए वहां पर बेड लगाते हैं और ट्रिकी के ऊपर अगले दो दिन तक नजर रखते हैं। उसे कोई भी खाना नहीं देते हैं, सिर्फ और सिर्फ पानी देते हैं। ट्रिकी को क्योंकि का, का, खाना नहीं मिलता है, क्योंकि वहां पे तो उसे अबंडेंस में खाना मिल रहा था। अरे थोड़ा सा भी अगर वो लो फील करता तो एक बड़ा सा बोल आ जाता हॉर्लिक्स का उसके सामने और वो जी भर के खा सकता था। तो उसे एकदम ऐसे ऐसे खाना मिल रहा था, बट यहाँ पे डॉक्टर ने उससे उसका खाना जो है वो छीन लिया। इनफैक्ट उसे क्या दिया, खूब सारा पानी। धीरे धीरे ट्रिकी अपने you know जो नेचुरल बिहेवियर है उसमें आने लगा। वो धीरे धीरे इंटरेस्ट लेने लगा आसपास क्या हो रहा है उसमें। इनफैक्ट जब उसने देखा कि यार्ड में बाहर खुले मैदान में बाकी सारे कुत्ते खेल रहे हैं, तो उसका भी मन किया कि क्यों ना वो भी वहां जाकर खेले। अब जब वो वहां जाना चाहता था तो डॉक्टर अंकल ने उसके लिए दरवाजे खोल दिए और ट्रिकी भी अभी भागा वहां पे you know धीरे धीरे यार्ड के अंदर। अब ट्रिकी जो है वो बाकी सारे लोग जो है आ, बाकी सारे कुत्तों को देखकर थोड़ा एक्साइटेड तो हो गया था। ऑफ कोर्स उसने कभी देखा ही नहीं था इतने सारे लोगों को, इतना इतने सारे डॉग्स के साथ वो कभी खेला ही नहीं था, है ना। अब बाकी सारे डॉग्स भी क्या कर रहे थे, उसके आसपास जो है वो घूम घूम के गुलाटियां खा खा के खा खा के उसे इंस्पेक्ट कर रहे थे, देख रहे थे कि आखिर ट्रिकी कौन है। इनफैक्ट ट्रिकी भी उन्हीं की तरह उन्हीं की तरह खेलने कूदने लगा, उन्हीं की तरह उसी तरीके से उन्हें कहीं ना कहीं ग्रीट करने लगा। अब इसके बाद में जब ट्रिकी यहाँ पे लोगों से, आसपास के कुत्तों से घुल मिल गया था, तो अब उसे खाने की अहमियत भी पता चली। इतने दिनों तक खाना ना मिलने की वजह से उसे खाना बहुत अच्छा लगने लगा। अब खाने के लिए उसने देखा कि सारे कुत्तों के लिए एक बोल रखा जाता है और सारे कुत्ते एक पर्टिकुलर टाइम पे जाकर अपना बोल जो है वो फिनिश कर देते हैं। अब ऐसा ही डॉक्टर अंकल ने उसके लिए भी किया, उसके लिए भी खाने का फूड बोल जो है वो बाहर रखा गया। उसका जो इंटरेस्ट था उस खाने की तरफ वो बहुत ज्यादा बढ़ गया था, क्योंकि अभी वो खाना ऐसे ही नहीं खा रहा था, अभी उस खाने को उसने अर्न किया था। अब डॉक्टर ने उसे कोई भी तरीके का ट्रीटमेंट नहीं दिया था सिवाय नॉर्मल ट्रीटमेंट के जो एक कुत्ते को मिलना चाहिए था। सोचो आसपास खेलने से, बाकी कुत्तों के साथ में, उनके साथ लड़ने से, खाने के लिए लड़ने से, खाने के ऊपर टूट पड़ने से ही ट्रिकी की तबीयत में काफी ज्यादा सुधार हो गया था।
अब यहाँ पर मिसेस पम्फ्रे बाज थोड़ी आने वाली थी। मिसेस पम्फ्रे वैसे ही लाड प्यार दिखा रही थी जैसे कि उन्होंने दिखाया था जिससे ट्रिकी की ये हालत हुई थी। वो मिसेस मिसेस पम्फ्रे डॉक्टर को कॉल करती, पूछती, हाँ डॉक्टर अंकल कैसा है, कैसा है मेरा ट्रिकी, क्या कर रहा है मेरा बच्चा। अरे दिन में इतने कॉल करती और पूछती कि वो क्या कर रहा है, रिकवर हुआ है या नहीं हुआ है, और मतलब बार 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 अपनी कंसर्न वहां पर दिखाती। इनफैक्ट जब उन्हें लगा कि ठीक है ट्रिकी अब धीरे धीरे थोड़ा बेटर होने लगा है, ट्रिकी अब धीरे धीरे थोड़ा you know वापस से अपने पाँव पे खड़ा होने लगा है, वो वापस से एनर्जी गेन कर रहा है, तो भर भर के एग जो है वो उन्होंने उसके लिए भेज दिए। बोला अरे मेरे ट्रिकी को एग बहुत पसंद है, खूब एग उसको खिलाना। इनफैक्ट यहीं पे बात खत्म नहीं हुई, उन्होंने तो वाइन और एक बॉटल ऑफ ब्रांडी भी भेज दिया। बोला कि अरे ये देखो, उसको अभी वो आराम से बढ़िया रिकवर कर रहा है, तो उसे थोड़ा ब्रांडी भी पिलाओ, थोड़ा वाइन भी पिलाओ। <laughs> अब डॉक्टर ने डॉक्टर ने बोला कि ऐसा कुछ हम नहीं करने वाले हैं, हम ट्रिकी को ये सब नहीं देने वाले हैं, क्योंकि ट्रिकी के लिए ये सब नहीं है। ट्रिकी अपने रिकवरी पीरियड में है और नॉर्मली भी उसे इतना नहीं खाना चाहिए। इसीलिए उन्होंने ये एग वाइन सब कुछ अपने लिए रख दिया। बारी बारी करके वो और वहां पर काम करने वाले लोग जो है वो ब्रेकफास्ट में उसे खाते और लंच और डिनर के अंदर वाइन और ब्रांडी पीते। अब फाइनली जब यहाँ पे ट्रिकी की हालत में काफी सुधार हो गया था, क्योंकि ना तो एग, ना तो वाइन, ना तो ब्रांडी कुछ भी उसे नहीं मिल रहा था और ना ही खाने का ओवरडोज उसे मिल रहा था, वो अच्छे से खेल रहा था, एक्सरसाइज कर रहा था, खाने को अर्न कर रहा था, तो ऐसे में अभी ट्रिकी के घर वापस जाने की बारी आ गई थी। अब जैसे ही यहाँ पर डॉक्टर को रियलाइज हुआ कि इसे अब दे देना चाहिए मिसेस पम्फ्रे को वापस, उन्होंने मिसेस पम्फ्रे को टेलीफोन किया और बोला कि ट्रिकी रिकवर कर गया है। वो आई अपनी एकदम खतरनाक लंबी सी गाड़ी के अंदर, हाँ एकदम से खतरनाक गाड़ी के अंदर आई, एकदम सर्वेंट वर्वेंट सर्वेंट वर्वेंट पूरा एकदम ताम झाम लेके। और ट्रिकी ने जैसे ही अपनी आ, ममा को देखा, मिसेस पम्फ्रे को देखा, तो तुरंत उनकी तरफ भागा और भागकर उनकी गोद में चला गया। अभी ट्रिकी एकदम बदल चुका था, फुल एनर्जी के साथ में, फुल एकदम एंथुजियाज्म के साथ में उन्हें ग्रीट कर रहा था, उन्हें लिक कर रहा था, भौंक रहा था। इतना एनर्जी भरा ट्रिकी तो उन्होंने पहले कभी देखा ही नहीं था। इस तरीके से ट्रिकी को देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। मिसेस पम्फ्रे ने फाइनली डॉक्टर हैरियट को थैंक यू बोला और इसी तरीके से एक सर्जरी की जीत हुई। A triumph of surgery. Triumph का मतलब होता है जीत।
कुछ नहीं करना था, सिर्फ ट्रिकी को नॉर्मल ट्रीटमेंट देना था, उसे थोड़ा एडजस्ट करने देना था, उसके वो जैसा है उसे सराउंडिंग्स वैसी देनी थी और वो वापस ठीक हो जाता। पर उनके लाड प्यार ने ट्रिकी को इतना बिगाड़ दिया था कि ना तो ट्रिकी वैल्यू समझ रहा था चीज़ों की और ना ही वो उसे समझा रही थी। थोड़े टाइम के बाद उसकी बॉडी ने वो लाड प्यार लेना भी बंद कर दिया था। तो हमें सीखना चाहिए कि हर एक चीज़ लिमिट में ही अच्छी होती है। अगर लिमिट के बाहर कोई चीज़ हो जाए तो वो अच्छी कभी भी नहीं होती, इनफैक्ट वो खराब करने लग जाती है चीज़ों। एनीवे, इसके साथ आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे आपके लिए कुछ word meanings जो है वो अटैच किए हैं जो कि आपको मदद करेंगे चैप्टर को और बेटर तरीके से समझने के लिए। हेस्टन, हेस्ट से वर्ड निकल कर आया है, इसका मतलब है कोई चीज़ को जल्दबाजी में करना, जल्दी जल्दी करना। टॉटरिंग का मतलब होता है बहुत पाँव घसीट घसीट के एकदम मंद मंद चलना। डिस्ट्रॉट का मतलब होता है चिंता में। जॉसलिंग का मतलब होता है किसी चीज से टकरा जाना। कॉन्वेलेसिंग का मतलब होता है टू रिकवर फ्रॉम इलनेस, बीमारी से उभरना। लिस्टलेस का मतलब होता है बिल्कुल क्षमता ताकत ना होना। रिलेंट का मतलब होता है किसी एकदम बहुत ही मुश्किल हार्श तरीके से छोड़ना। पैंटिंग का मतलब होता है हाफना। ग्लैंस्ड का मतलब होता है एक नजर भर देखना। स्क्रिमेजेस का मतलब होता है एकदम से you know लड़ना, फाइट करना किसी चीज के लिए। तो अब हम आ चुके हैं हमारे एकदम बेस्ट पार्ट पे, जहां पर हम लोग पूरे के पूरे चैप्टर में हमने जो पढ़ा है उसे MCQs के थ्रू करने वाले हैं टेस्ट। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर जो MCQs मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो लेकर आई हूँ मेरी फेवरेट बुक से, जो कि है most likely, most likely CBSE question bank for class 10। ये english की है और ऐसे ही बाकी सारे सब्जेक्ट्स के लिए भी अवेलेबल है। आपको यहाँ पर english के सारे के सारे सेक्शंस देखने को मिल जाएंगे। इनफैक्ट अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको एक अच्छी summary और साथ ही साथ में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ढेर सारे, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है, जैसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है, आपके एनसीईआरटी के सॉल्व्ड क्वेश्चंस, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपके एडिशनल क्वेश्चंस, आपके रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट वाले क्वेश्चंस, आपको एक एक चैप्टर के लिए इतनी सारी चीजें आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी कि आपकी पूरी प्रेपरेशन यहाँ से हो जाने वाली है। आपके सारे के सारे चैप्टर्स आप यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हो, अपने सारे कॉन्सेप्ट्स यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। लेट मी टेल यू कि आप भी इस बुक को खरीद सकते हैं नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड इनफैक्ट कमेंट सेक्शन में मैं इसका लिंक आपके लिए डाल दूंगी, तो इसे चेकआउट करना तो बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है। तो बच्चों सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है।
What was Tricki's behavior which made Mrs. Pumphrey anxious about him? क्या लगता है? Option A, Tricki would not eat his favorite dishes. Option B, Tricki had bouts of vomiting. Option C, he was panting and didn't want to do anything. या फिर option D, all of the above. All right. तो बच्चों यहाँ पर एकदम करेक्ट आंसर जो होने वाला है वो है ऑल ऑफ द अबव। ये सारे के सारी ऐसी चीजें थी जिसकी वजह से मिसेस पम्फ्रे जो है वो परेशान हो गई थी। When Tricki was seriously ill, who did Mrs. Pumphrey make a frantic call? जब ट्रिकी की तबीयत ठीक नहीं थी तो घबरा के उन्होंने किसे फोन किया? Option A to her son, option B to her husband, option C to a vet doctor Mr. Herriot, या फिर option D to her maid servant. क्या लगता है क्वेश्चन नंबर टू, घबरा के उन्होंने कॉल किसे किया? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा वेट डॉक्टर मिस्टर हैरियट को। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है I think I know a cure for you, what is the cure? यहाँ पर डॉक्टर अंकल ने बोला I think I know a cure for you. जब वो क्योर की बात कर रहे थे तो ये क्योर क्या था? Option A, controlling Tricki's diet. Option B, giving him a surgery. Option C, giving injections. Option D, keeping under observation. देखिए ट्रिकी की डाइट को कंट्रोल करना वो ऑलरेडी सजेस्ट कर चुके थे। Giving him a surgery, giving injections या कीपिंग अंडर ऑब्जर्वेशन में अगर हम देखते हैं तो कीपिंग अंडर ऑब्जर्वेशन उन्होंने फाइनली बोला था कि उसे हॉस्पिटल आना पड़ेगा, अपने ऑब्जर्वेशन में डॉक्टर जो है उसे रखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है Mrs Pumphrey almost swooned when she was told that Tricki needed hospitalization. ठीक है, तो यहाँ पर वो एकदम से एकदम से दुख में पूरी तरीके से भर गई थी जब उन्हें पता चला कि अभी वो ट्रिकी को तो हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत है। ऐसा क्यों था बच्चों? A, she thought that Tricki would pine without her. B, the expenses were unaffordable. C, she was not confident of the vet. या फिर D, she was afraid that Tricki would be operated.
देखो सबसे पहली चीज तो ये भी हो सकता है कि हाँ उनको डर लग रहा था कि यार ट्रिकी की surgery तो नहीं हो जाएगी, बट उससे पहले भी उन्हें ये लग रहा था कि यार ट्रिकी तो मेरे बिना पगला ही जाएगा, वो मेरे बिना कैसे सर्वाइव करेगा। ऑल राइट, लास्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, question number 5। When Mr. Herriot took Tricki to his clinic, Mrs. Pumphrey was happy, excited, wailing, thanking the doctor. जब यहाँ पर मिसेस पम्फ्रे के सामने मिस्टर हैरियट ट्रिकी को क्लिनिक ले गए थे तो वो कैसे बिहेव कर रही थी? हाँ, she was wailing. अरे वो तो वैसे ही ट्रिकी के लिए इतना तड़पती थी, वो इतना प्यार करती थी ट्रिकी से कि अभी जब उनकी आंखों के सामने ट्रिकी जो है वो जा रहा था क्लिनिक, तो वो बहुत ही ज्यादा चिंता में आ गई थी एंड ऑफ कोर्स बहुत ही रो रही थी उसके लिए। आपके आज का होमवर्क क्वेश्चन है, यहाँ पर एडिशनल क्वेश्चंस में से ही मैं आपको एक होमवर्क दे रही हूँ और आपका क्वेश्चन है, Doctor Herriot knew his patients as well as their owners really well. Discuss. अब देखो यहाँ पे डॉक्टर हैरियट जो है वो अपने पेशेंट ट्रिकी को तो बहुत अच्छे से जानते ही थे, बट इसके साथ साथ वो उनके ओनर यानी कि मिसेस पम्फ्रे को भी बड़े अच्छे से जानते थे। आपको ये चीज डिस्कस करनी है। कभी भी ऐसे क्वेश्चन को आंसर करो तो हमेशा अपने इंटरप्रिटेशन के साथ में आपका टेक्सचुअल एविडेंस जो है वो हमेशा होना चाहिए। टेक्सचुअल एविडेंसेस हमेशा दो। जो भी बच्चे कहते हैं ना मैम मेरा आधा नंबर कट जाता है, एक नंबर कट जाता है, टेक्सचुअल एविडेंसेस यानी कि एनसीईआरटी से आपको कैसे पता लगा, ये एविडेंसेस देना शुरू करोगे तो आधा एक नंबर नहीं कटेगा। ठीक है, अपना आंसर चाहो तो कमेंट सेक्शन में भी शेयर कर सकते हो मेरे साथ में। ठीक है, इसके साथ में पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पे जाओ और टेलीग्राम पे जाकर इसे डाउनलोड कर लो। इन एडिशन टू दिस, अगर आप ये बुक खरीदना चाहते हो तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसका लिंक, वहां से जाकर आप इसको परचेज भी कर सकते हो। चेकआउट कर लो एक बार, क्योंकि इसने मेरी लाइफ बहुत ही आसान कर दी है व्हेन इट कम्स टू मेरा जो मैं कंटेंट बनाती हूँ, तो आई एम श्योर कि ये आपको भी बहुत मदद करेगी।
तो आई सी यू बच्चा बाड़ी in the next one. I hope कि आपको आज का ये चैप्टर अच्छा लगा और चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट स्टोरी करने वाले हैं, तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को सबके साथ में शेयर करना। अपने फीडबैक ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, इसके साथ में ये भी बताना कि आपका स्कोर क्या था। I'll see you in the next one. Thank you so much for watching. Bye bye. Take care.